Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं MA Sociology का 2022 का कट ऑफ, जो 2022 का कट ऑफ था, और फिर 2023 की जब हम बात करते हैं तो 2023 में कट ऑफ जो है कि, कि, कितना हाई गया है, लो गया है, और उस हिसाब से 2024 के लिए जब हम प्रिपरेशन करने बैठ रहे हैं तो कितना JNU के लिए एटलीस्ट हम लोगों को कितना टारगेट करना चाहिए। सो, जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो 2024 में MA Sociology का प्रिपरेशन करने वाले हैं, तो MA Sociology के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे और एक कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे कि पर, अ, कितने मार्क्स पे जो है एडमिशन हो गया है। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं कि अलग-अलग कैटेगरी वाइज अगर हम मान लीजिए जनरल कैटेगरी की बात करते हैं, फिर आपका शेड्यूल कास्ट हो जाता है, शेड्यूल ट्राइब हो जाता है, ओ ओबीसी जो मेजर कैटेगरीज हैं, और लास्ट में ईडब्ल्यूएस। तो अगर हम बात करते हैं 2022 का, सो 2022 में देखते हैं 92%। तो सबसे पहले यहाँ पे परसेंटेज लिख लेते हैं। तो ये परसेंटेज जो था, ये मान लीजिए आपका 300 का एग्ज़ाम होता है, उसमें आपने जो भी स्कोर किया, अगर मान लीजिए 270 स्कोर करता है तो इसको परसेंटेज में कन्वर्ट कीजिएगा आउट ऑफ 300, तो ये 90% आता है। तो ये मार्क्स नहीं था, ये सारा आपका परसेंटेज था। वहीं अगर बात करते हैं शेड्यूल कास्ट का, तो आपका 84% था, शेड्यूल ट्राइब का 81.33, 81.33। फिर हम बात करते हैं आपका ओबीसी का, तो 86.66 और फिर ईडब्ल्यूएस का भी 86.66। तो ये हो जाता है 86.66 और 86.66। अब एक बार कंपेयर कर लेते हैं कि जब हम 2023 की बात करते हैं तो वो कितना जो है कट ऑफ आपका ऊपर गया, हाई गया, 023। ठीक है, यहाँ पे हम लोग मार्क्स लिख लेंगे। तो जो पहला आपका जो इसका जो कोड है एस ओ सी एम, तो ये आपका गया 72.66 और 54.66। तो इसको लिख लेते हैं 72.66 और ये है आपका 64.66। नेक्स्ट, अब अगर हम मान लीजिए बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख पाइएगा जो कट ऑफ, कट ऑफ आपका परसेंटेज जा रहा है, ये किस तरीके से आपका अप एंड डाउन हो रहा है। फिर है 56.33, 60.66, 63.66, 53.66, 60.66 और 63.33। रफली इतना ही मान के चल लेते हैं कितने। तो यहाँ पे आप देखिएगा कि हर एक कैटेगरी का अगर हम 2022 से कंपेयर करते हैं तो आपका जो परसेंटेज पॉइंट में काफ़ी कम हुआ है। सो एक बार मार्क्स के रूप में देख लेते हैं तो 90, अब यहाँ पे जो भी परसेंटेज है इसको आप अगर मल्टीप्लाई बाय 3 करते हैं तो आप 300 में आपका वो स्कोर आ जाएगा।
तो ये आ जाता है आपका 276, 276, ये आपका 240 प्लस 252 आ जाता है, ये आ जाता है आपका 240 और 5 और, अ, 4 मार्क्स, तो 244। ये ओबीसी की अगर हम बात करते हैं तो ओबीसी का, अ, पॉइंट सिक्स सिक्स ट्वेंटी हो जाता है, यानी 260, और, अ, यही ई डब्ल्यू एस का भी आपका 260 मार्क्स हो जाता है। अब अगर हम लोग टू ट्वेंटी थ्री की अगर बात करते हैं तो seventy two point six six, तो सेवेंटी टू हंड्रेड टेन आता है, प्लस आप उसमें जो है, अ, 8 मार्क्स और, तो 218 मार्क्स आपका 60 हो जाता है, 180 और 4.66 का रफली मान के चलिए तो 14 मार्क्स हो जाता है, तो 194। 50 आपका हो जाता है 150 और 3.66 मान के 10 मार्क्स और कर लीजिए तो 160, ऑन एवरेज 161 आता है, 160 मान लीजिए, ये आपका 182 और ये आपका मान के चलिए 180 और 10, 190। सो आप अगर परसेंटेज मार्क्स में और, अ, टोटल मार्क्स में आप कंपेयर करते हैं तो लास्ट ईयर के टर्म्स में इस साल की 2023 की जो कट ऑफ गई थी वो काफ़ी ज़्यादा लो चली गई थी। अब, अब बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि सर 2024 में भी क्या कट ऑफ लो जाएगी। देखिए 2024 में जहाँ तक बात है, एग्जामिनेशन एक तो पहले प्रीपोन हो गया है जिसके कारण जो है प्रिपरेशन में भी उसका इम्पैक्ट रहेगा। अगर हम डिफ़िकल्टी लेवल की बात करते हैं तो क्वेश्चन में भी आपको जब भी आप कंपेयर करते हैं परसेंटेज को या फिर कट ऑफ मार्क्स को, तो आपको 2022 के और 2023 के डिफ़िकल्टी लेवल को भी थोड़ा सा कंपेयर करना पड़ेगा। तो इस दोनों के कंपेरिजन में करते तो 2023 का आपका डिफ़िकल्टी लेवल ज़्यादा था, यानी हम बोल सकते हैं कि 2023 का आपको जो है एक स्टैंडर्ड जो है आप मान के चलिए Question Paper को, और उस हिसाब से फिर हम लोग का टारगेट ये होना चाहिए कि कट ऑफ कहीं भी इन दोनों के बीच में वैरी कर सकता है। एग्जैक्टली कट ऑफ कितना आएगा, कम होगा, ज़्यादा होगा, वो तो फाइनल एग्जाम्स आपके हो जाते हैं, उसके बाद ही क्वेश्चन के difficulty level plus response sheet के अनुसार से ही पता चल पाएगा। लेकिन अभी वो जो है एक टारगेट रूप पे बोलते हैं तो आपको ये कम से कम जनरल कैटेगरी के लिए 225 तक आपको टारगेट करना चाहिए। आप मान के चलिए कि जो भी यहाँ पे आप परसेंटेज देख रहे हैं इसमें सब में 10 से 15 मार्क्स और जोड़ दें। अब बात आती है कि कितने क्वेश्चंस आप लोग को सॉल्व करना पड़ेगा, तो उस हिसाब से फिर हम लोग सेपरेटली एक बार डिस्कस कर लेंगे कि ऑन एवरेज आपको 75 क्वेश्चंस जो मिलने हैं वो 75 क्वेश्चंस में आपको जो है कितने क्वेश्चन सही करने हैं, सो that आप जो है आंसर को करेक्टली करेक्ट आंसर कितने होना चाहिए, टोटल अटेम्प्ट कितने होना चाहिए, सो दैट आप कहीं ना कहीं JNU के कट ऑफ लिस्ट में फॉल कर पाएँ। सो होपफुली ये वीडियो पसंद आए, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही मैं बता दूं कि एग्जाम ट्रेजरी की तरफ से MA Sociology के Previous Papers, Test Series सब कुछ प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो उसके लिए आपको कॉल या मैसेज करना होगा नंबर 8448878849 पे। जो Test Series है वो लॉन्च कर दिया गया है और इसके साथ ही आपको Previous Papers, Question Bank, UGC NET paper सब कुछ प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो आप फटाफट इसी नंबर पे कॉल या मैसेज करके सारे डिटेल्स ले सकते हैं। So thank you and we wish you all the best.